Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं और मुझे एक क्वेश्चन बार-बार वो पूछ रहे हैं कि सर मैं एक यूट्यूबर हूं और मैं अपने यूट्यूब चैनल पे जब मैं अपने मोबाइल फ़ोन से Video अपलोड करी तो क्या मैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपनी यूट्यूब Video को खुद देख सकता हूं? ऐसा करने से क्या होगा, मेरी Video पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, मेरे चैनल पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, इससे मुझे क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, ये सब मुझे बता दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इस तरीके के डाउट्स हैं तो आज की इस Video में मैं आपके इन सारे डाउट्स को क्लियर करने वाला हूं और आपको सिखाने वाला हूं या आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपनी खुद की यूट्यूब Video को खुद अपने मोबाइल फ़ोन से ही देखेंगे तो क्या होगा, ऐसा करने से आपके चैनल पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, सब कुछ मैं आपको इस Video में बताने वाला हूं। Video बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए Video को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। Video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई Video की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप अपनी YouTube Video को खुद अपने Mobile से देखते हैं तो यहाँ पे दो तरह की सिचुएशन हो सकती हैं। या तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आप अपनी Video को खुद देख रहे हैं, या फिर आपका चैनल मोनेटाइज है और उसके बाद भी आप अपनी Video को खुद देखना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दोनों सिचुएशंस यहाँ पे अच्छे से समझाने वाला हूँ, तो Video को पूरा ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले अगर मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आपके चैनल पे एड्स भी आ रही हैं, ये तो आपको पता ही है कि एड्स आती हैं चाहे आपका चैनल मोनेटाइज हो या ना हो। अगर एड्स आती हैं, आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है, तो उसका जितना भी रेवेन्यू होता है वो यूट्यूब को चला जाता है। अब बात करते हैं कि मान लीजिए आपका यूट्यूब चैनल जो है वो मोनेटाइज नहीं है और आप अपनी यूट्यूब Video को अपने चैनल के ऊपर डालते हैं और अपने मोबाइल फ़ोन से, और फिर उसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से खुद देखना चाहते हैं, और बार-बार अगर आप अपनी Video को इस तरीके से देखेंगे और आप ये सोचते हैं कि ऐसे देखने से मेरे यूट्यूब चैनल जो है वो मैं मोनेटाइज करवा लूँगा, चार हज़ार घंटे का जो वॉच टाइम है वो मैं पूरा करवा लूँगा, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती है। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि मान लीजिए आपने चार हज़ार घंटे अपनी Video को खुद देख के पूरे भी कर लिए और जब आप उसे रिव्यू के लिए भेजेंगे तो यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है वो तुरंत उस चीज़ को कैच कर लेता है, आपको पकड़ लेगा कि आपने जो अपना वॉच टाइम है वो एक Video को ही बार-बार देख के बढ़ाया है। वैसे तो यूट्यूब के एल्गोरिदम में ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि आप अपनी Video को अगर बार-बार देखेंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, लेकिन यूट्यूब ने एक चीज़ साफ-साफ बताई है कि आप अपनी Video को देखें या किसी और की Video को एक सर्टेन लिमिट तक ही देख सकते हैं, उसके बाद अगर आप देखेंगे तो उस Video के व्यूज़ काउंट नहीं होंगे। तो ऐसे केस में जब आप चार हज़ार घंटे अपनी Video को बार-बार देख के पूरा कर लेंगे तो यूट्यूब क्या करेगा, ना तो आपका चैनल मोनेटाइज होगा और आपकी जो ये वॉच टाइम है वो कम हो जाएगा। मेजर वॉच टाइम अगर आपका खुद वॉच करके आया होगा, खुद अपनी Video को देख के आया होगा, तो यूट्यूब यही चेक करता है कि आपका जो मेजर वॉच टाइम है दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार घंटे का वॉच टाइम वो कहाँ से आया है। अगर वो आपने खुद देख के ही किया होगा तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा और आपके जो जो भी आपने बढ़ाया है Video को देख देख के वो बिल्कुल कम हो जाएगा, आपका वॉच टाइम भी कम हो जाएगा, आपको फिर से उसे पूरा करना पड़ेगा सही तरीके से। तो ये तो बात हो गई कि जब आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो अगर आप अपनी Video को देखेंगे तो क्या होगा। आप एक दो बार देख सकते हैं, दो तीन बार देख सकते हैं, उससे ज़्यादा मत देखें। अब बात करते हैं, मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज है और उसके बाद भी आप अपनी Video को देखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी Video को अपलोड करने के बाद एक बार देखूं और उसमें कोई कमेंट आप पिन करना चाहते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मोनेटाइज चैनल है तो वहाँ पे अगर एड्स की बात करें, एड्स आपके चैनल पे चलेंगी और एड्स से जो भी रिवेन्यू होगा उसका 55% आपको मिलेगा और 45% यूट्यूब रखेगा। तो अगर आप अपनी Video को मोनेटाइज होने के बाद अपने चैनल पे अपने मोबाइल फ़ोन से ही दोबारा देखेंगे अपलोड करने के बाद, तो हो सकता है यूट्यूब को ऐसा लगे कि आप अपनी जो YouTube Video है उस पे जो अर्निंग है वो आप इंक्रीज़ कर रहे हैं, एड्स को बार-बार चला के आप अपने पैसे बना रहे हैं, मतलब आप पैसा कमाना चाहते हैं उस पर बार-बार क्लिक करके आप देख रहे हैं, क्योंकि एड्स मोनेटाइज होने के बाद एड्स से ही आपका रिवेन्यू बनता है। तो अगर आप उसे बार-बार क्लिक करेंगे तो यूट्यूब को ऐसा लगेगा कि आप बार-बार उस पर क्लिक इसलिए कर रहे हैं कि आप इससे मतलब ज़बरदस्ती पैसा बनाना चाहते हैं एक गलत तरीके से, और ये इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी के अंदर आता है। यूट्यूब इसे इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी मानता है और अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है आपका एडसेंस डिसेबल हो जाए और आपका जो चैनल है वो परमानेंटली बंद भी हो सकता है। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप अपनी Video को देखना चाहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मुझे देखनी ही है अपनी Video, तो आपको क्या काम करना है कि आपको अपनी Video का जो मोनेटाइजेशन है उसको ऑफ कर देना है और उसके बाद आप अपनी Video को प्ले करके देख सकते हैं और उसमें कोई कमेंट पिन करना हो वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, जब आपका सारा काम हो जाए उसके बाद आप अपने मोनेटाइजेशन को ऑन कर लें और उसके बाद अपनी Video को ना देखें। मतलब मोनेटाइजेशन ऑन होने के बाद आप अपनी Video को ना देखें तो अच्छा रहेगा आपके चैनल के लिए, वरना वो इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी में आ जाएगा। तो मैंने आपको दोनों सिचुएशन अच्छे तरीके से समझा दिए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको Video अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी Video से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको Video अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.